Rose 2 4 6 4
sorting, छांटना। तो अभी तक हमने देखा कि हम चीज़ों को कैसे पहचानते हैं। हम देखते हैं कि किताबें कौन सी हैं और घड़ी कौन सी है और बाहर लगा हुआ पौधा कैसा है। तो अब हम देखेंगे कि हमें चीज़ों को छांटना कैसे है। तो ये हैं हमारे पास बहुत सारे रंग बिरंगे गुब्बारे जिनसे हम खेलते हैं। तो देखते हैं ये गुब्बारे उड़ना शुरू हो गए और ये कहाँ जा रहे हैं। ये गुब्बारे तो आसमान में उड़े उड़े ही जा रहे हैं। और ये आ गए हमारे पास चार बादल, हरा बादल, गुलाबी बादल, लाल बादल, नीला बादल। तो देखते हैं वो गुब्बारे क्या यहाँ आ रहे हैं उड़ के। तो ये आया हरा गुब्बारा हरे बादल में, और ये नीला नीले बादल में, ये गुलाबी गुब्बारा गुलाबी बादल में, और ये लाल लाल बादल में। तो ये सब गुब्बारे उड़ उड़ कर ऊपर आ रहे हैं और बिल्कुल उसी रंग के बादल के अंदर जा रहे हैं। लाल गुब्बारा, फिर से आया नीला गुब्बारा, और ये लाल गुब्बारा, और ये नीला वाला, एक और नीला गुब्बारा। तो यानी यहाँ पर आए हमारे पास दो हरे गुब्बारे, तीन गुलाबी गुब्बारे, तीन लाल गुब्बारे और चार नीले गुब्बारे। इस कमरे में ये इतना सारा सामान कैसे फैला हुआ है और ये ऊपर क्या बना हुआ है? ये तो चार अलग अलग गोले बने हुए हैं। तो क्या ये सामान हमें इन गोलों में लगाना है? लेकिन वो सामान हम लगाएंगे कैसे? यहाँ तो अंडे भी दिखाई दे रहे हैं, साथ में खेलने के लिए गाड़ी भी दिखाई दे रही है और पीने के लिए दूध भी दिखाई दे रहा है। चलिए एक काम करते हैं, एक एक करके इनको उठाना शुरू करते हैं और ऊपर अलग अलग गोले में पहुंचाते हैं। तो सबसे पहले इस डायरी को मैंने यहाँ लगा दिया, फिर ये कोका कोला गया यहाँ पे, और ये खेलने वाला पासा एक अलग गोले में रख देती हूँ। फिर आया ये नहाने वाला साबुन, जिसको मैं बिल्कुल अलग कर देती हूँ। अब फिर से आए खाने वाले बिस्किट, तो इनको तो मैं कोका कोला के साथ रख सकती हूँ। और ये है पढ़ने वाला सामान रखने का बैग, जिसमें हम किताबें, कॉपी सब रखते हैं, तो इसको भी मैं कॉपी के साथ ही उसी गोले में रख देती हूँ। फिर आई ये खेलने वाली गेंद, जिसको मैं पासे के साथ ही रख सकती हूँ।
अब आए ये अंडे, इसको भी मैं बिस्किट और कोका कोला के साथ रख देती हूँ। फिर आई ये पानी भरने वाली बाल्टी, इसको भी मैंने साबुन के साथ में ही रख दिया। और आया ये पेन जो मैंने डायरी के साथ रख दिया। फिर आया ये खाने वाला संतरा और ये ब्रश जिसको मैंने पानी की बाल्टी और साबुन के साथ रख दिया। अब मैं इन कंचों को भी खेलने वाली गेंद और पासे के साथ रख देती हूँ। फिर इस खेलने वाली छोटी गाड़ी को भी मैंने इन्हीं के साथ रख दिया। और ये बोर्ड पर मिटाने वाला डस्टर, इसको भी मैं डायरी और बैग के साथ ही रख देती हूँ। और खाने वाला चॉकलेट तो बिस्किट और संतरे के साथ ही जाना चाहिए। साथ में ये पीने वाला दूध भी उसी में डाल देते हैं। और ये जो बची हुई टॉफ़ी है इसको भी उसी में रख देते हैं। अब बची मेरे पास ये पेंसिल और ये रबड़, इसको भी मैंने इस गोले में रख दिया। तो यानी ये जो चार गोले बने, इसके पहले गोले में मैंने रखा अपना सारा पढ़ने वाला सामान, जैसे diary, duster, pen, pencil, bag और रबड़। और उसके अगले गोले में है बहुत ही स्वादिष्ट खाना, जिसमें Coca Cola, biscuit, chocolate, toffee, संतरा, अंडे और दूध है। ये सब खा के तो बहुत मज़ा आ जाएगा। फिर इसके नीचे आए तो मुझे लगता है मेरे पास खाने का तो सामान ये था, लेकिन खेलने के सामान में मेरे पास है पासा, ये बॉल और ये छोटी सी गाड़ी और कंचे। और बचा सबसे कम सामान जो है नहाने में यूज़ होने वाला, जिसमें है साबुन, ब्रश और बाल्टी। तो आपने यहाँ इस कमरे में जितना सामान था सबको अलग-अलग बांट दिया। अब आप अपने घर में देखिए कि क्या आपके घर में भी ऐसा ही सामान है जिसको आप अलग-अलग रख सकते हैं।